RJ computer tech यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। मैं आपका दोस्त रविन्द्र यादव और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल RJ computer एवं टेक।
आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे computer hardware के प्रकार। हार्डवेयर के दो भाग होते हैं, पहला है इनपुट यंत्र और दूसरा है आउटपुट यंत्र। यंत्र इनपुट यंत्र यानी कि इनपुट डिवाइस, जिसकी सहायता से हम अपने विचार या आदेश कंप्यूटर में अंकित कर सकें, उसे इनपुट डिवाइस कहते हैं। इनमें इन का मतलब होता है अंदर और पुट का मतलब होता है मतलब अंकित होना। उदाहरण के तौर पर keyboard, mouse, microphone, printer, scanner इत्यादि कंप्यूटर के कुछ इनपुट डिवाइस हैं। कीबोर्ड कीबोर्ड की सहायता से हम जो लिखना होता है उसे उस वर्ड को कंप्यूटर तक पहुंचाते हैं और कंप्यूटर उसका पालन करता है। माउस माउस कंप्यूटर का एक इनपुट डिवाइस है जो कि उंगलियों की सहायता से चलते हैं। माउस की सहायता से कंप्यूटर को बिना छुए अपनी उंगलियों की सहायता से काम कर सकते हैं। जैसे कि अगर किसी फोल्डर को खोलना है तो उंगली की सहायता से माउस का पॉइंटर उस फोल्डर पर ले जाएँ, जाकर दो बार क्लिक करके उस फोल्डर को खोल सकते हैं। माउस के कर्सर को कंट्रोल करने के लिए हम अपनी उंगलियों का उपयोग करते हैं। माइक्रोफोन, जब भी हम मोबाइल पर किसी से बात करते हैं तो यह दो हार्डवेयर द्वारा संभव हो पाता है। पहला स्पीकर, जिसके द्वारा हम सामने वाले की आवाज़ को सुनते हैं, और दूसरा है माइक्रोफोन, जिससे हम सामने वाले को अपनी आवाज़ भेज पाते हैं। यह एक दूसरे से बात करने के लिए यह एक इनपुट डिवाइस बहुत उपयोगी है। स्कैनर स्कैनर की सहायता से हम किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन करके कंप्यूटर के किसी भी फोल्डर में सुरक्षित रख सकते हैं। साथ ही अगर उस डॉक्यूमेंट को किसी को भेजना होता है तो हम ईमेल के ज़रिए अटैच करके भी भेज सकते हैं। आउटपुट डिवाइस कंप्यूटर द्वारा किए गए कार्यों की सूचना के लेने के लिए डिवाइस का उपयोग करते हैं। जिस डिवाइस का उपयोग करते हैं उसे हम आउटपुट डिवाइस कहते हैं। इसमें आउट का मतलब होता है बाहर और पुट का मतलब होता है अंकित होना। उदाहरण के लिए मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर इत्यादि कुछ आउटपुट डिवाइस हैं। मॉनिटर मॉनिटर की सहायता से हम कंप्यूटर के अंदर वाली अंदर होने वाली प्रक्रिया को देखते हैं। यह कंप्यूटर का वह हार्डवेयर है जिसके बिना हम कंप्यूटर को उपयोग नहीं कर सकते हैं। मॉनिटर दो तरह के होते हैं, पहला है सी आर टी मॉनिटर और दूसरा है L C D monitor. C R T monitor, यह मॉनिटर पुराने ज़माने में भी उपयोग किया जाते थे।
सीआरटी मॉनिटर बहुत ही भारी और आकार में बड़े होता है। इस प्रकार के मॉनिटर का उपयोग पहले टीवी के लिए किया जाता था, अब इसका उपयोग होना लगभग बंद हो गया है। LCD monitor. LCD monitor नए ज़माने की नई तकनीक वाली है। यह मॉनिटर वज़न में हल्के और आकार में छोटे होते हैं, जिसके कारण यह जगह भी कम लेता है। एलसीडी मॉनिटर में बिजली की खपत भी कम होती है। इस मॉनिटर का उपयोग लैपटॉप और कंप्यूटर को टच स्क्रीन के रूप में भी काम कर सकते हैं। प्रिंटर। कंप्यूटर पर किए गए काम को कागज़ पर प्राप्त करने के लिए जिस आउटपुट डिवाइस का उपयोग करते हैं उसे प्रिंटर कहते हैं। प्रिंटर कंप्यूटर पर छपे शब्दों को प्रिंट करके हमारे प्रयोग करने योग्य बना देती है। इस हार्डवेयर के द्वारा प्रिंट करके जो आउटपुट हम लोग लेते हैं उसे हार्ड कॉपी कहते हैं। स्पीकर। स्पीकर का उपयोग कंप्यूटर पर ध्वनि साउंड सुनने के लिए करते हैं। स्पीकर को हम ज़्यादातर गाना सुनने या कॉल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं।
आई होप दोस्तों आप लोग को हमारे वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया दोस्तों तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और रोज़ाना ऐसे ही नई नई अपडेट पाने के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।